बोल नोखे नोखे पड़ना तू शौक बमणिए हो घोरे नहीं खण के नजोरे।
इस वक्त हम हैं राजमहल मंडी में और बहुत ही एक पावरफुल टीम मेरे साथ यहाँ आप देख सकते हैं, क्रिएटिव लोग बैठे हुए हैं। मेरे लेफ़्ट में अगर मैं बताऊँ तो ये सुरेश सुर हैं, I Sur Studio हिमाचल का लीडिंग यूट्यूब चैनल है, स्टूडियो है और बड़े बड़े नाम इन्होंने लॉन्च किए हैं, जैसे कि हंसराज रघुवंशी का जो फेमस गाना है मेरा भोला भंडारी, वहीं से वो उन्होंने उड़ान अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की, उड़ान की शुरुआत की, मतलब गायक तो खैर वो पहले से थे। तो और भी जैसे इंद्रजीत जी के काफ़ी गाने इनके प्लेटफॉर्म पे लॉन्च होते हैं, मतलब असंख्य गाने लॉन्च हुए हैं और मैं खुद इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ इनके काम का, क्योंकि एक नए प्रकार का इन्होंने प्रोडक्शन वैल्यू जो बढ़ाई है हिमाचल में गानों की, वो काबिल तारीफ़ है। आ, मेरे राइट में आप देख सकते हैं आ, किशन वर्मा जी हैं, पिंक प्लाजो आपने सुना ही होगा, काफ़ी फेमस गाना है, आ, उसके सिंगर हैं और ठियोग से आते हैं और अपने उस रीजन में तो बहुत फेमस हैं, सोशल वर्कर भी हैं, काफ़ी सारे समाज सामाजिक कार्य भी करते रहते हैं। और एक बात और बताऊं, प्रसार भारती से ये ए ग्रेडेड सिंगर अप्रूव्ड हैं और अपनी जो लोक संस्कृति है, लोक जो वाद्य यंत्र हैं, ताल हैं हमारी, उन्हें लेकर ये काफ़ी कॉन्शियस रहते हैं और उन्हें टाइम टू टाइम ये लोगों के सामने उसका प्रदर्शन भी करते हैं, उसके बारे में जानकारी भी, जागरूकता और जानकारी भी फैलाते हैं। जैसे आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में देख रहे थे, इन्होंने काफ़ी अच्छी जानकारी हमें दी। साथ ही पंकज वैद्य हैं, ये हमारे मंडी से ही हैं और जो आप ये गाना गाने का पूरा पिक्चर पिक्चराइजेशन और एडिटिंग वो देखेंगे, वो इन्हीं की टीम ने किया। मुझे इस इस बात की बहुत खुशी है, मेरे अपने ये दोस्त लोग इस प्रोजेक्ट में जुड़े हुए हैं। पंकज वैद्य बहुत पहले से हम लोग जानते हैं एक दूसरे को, इनका काम बहुत ही काबिल तारीफ़ होता है। इनका जो अगर आप देखेंगे कैमरा ये वो यूज़ करते हैं जो आज के डेट में नेटफ्लिक्स के कार्यक्रम बनाने में शूट हो रहे हैं। हितेंद्र भी है यहाँ पे, वीएफएक्स दिया, मेरा दोस्त है, अभी दिख नहीं रहा है मेरे को, और वो भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है। और भी काफ़ी बड़ी टीम है। अगर मैं इसमें बताऊँ म्यूज़, म्यूज़िक की बात बताऊँ, जो आज भरत हरी गाना लॉन्च हुआ है, शशि भूषण नेगी जी और सुरेंद्र नेगी जी ने दिया है। इसमें एक्टर सुरेश जी ने एक्टिंग भी की, मैं बताऊँ, मतलब ये आज मैं देख रहा था वो गाना और गजब की एक्टिंग करी है इन्होंने। <laughs> पिक्चराइजेशन इतना सुंदर है, मैं बताऊं पूरे के पूरे इस गाने का। स्टोरी मैं आपको बताऊं, उज्जैन के राजा की एक कहानी है, किंवदंती मानी जाती है, एक लेजेंड माना जाता है। आ, कहा जाता है कि भरतहरि नाम के वो राजा होते थे, उन्हें बहुत ही पराक्रमी राजा थे, उन्हें कोई किसी ने फ्रूट दिया, किसी दैविक शक्ति ने, कि इसको खा के आप हमेशा यंग रहेंगे। वो फ्रूट उन्होंने अपनी वाइफ को दिया, अपनी धर्मपत्नी को दिया। धर्मपत्नी का भी एक प्रेम संबंध था आउटसाइड महल, तो उन्होंने सोचा धर्मपत्नी मैं क्या करूँगी इसका, मैं क्या जवान रह के मैं उनको दे देती हूँ अपना जो प्रेमी है। उन्होंने अपने प्रेमी को दिया, प्रेमी भी शादीशुदा था, तो प्रेमी ने सोचा कि मैं वो क्या करूँगा जवान रह के, उसने प्रेमिका, उनकी प्रेमिका को दिया।
और वो फिर ऐसे मतलब घूम फिर के वो राजा के पास ही वापस आ गया फ्रूट। तो जब राजा को जब वो पता चला कि यार ये ऐसा ऐसा चल रहा है तो वो मोह माया से ऊपर उठ गया कि मतलब क्या रखा है ज़िंदगी में उस तरीके के आ गए और बाद में वो जोगी बने थे। पूरा ही जो मैं आपको बैकग्राउंड में इसके दृश्य भी दिखा रहा हूँ, इसी गाने के वो दृश्य हैं, इस तरीके से खूबसूरती से फिल्माया गया, दस लोकेशंस पे फिल्माया गया अलग अलग जैसे मंडी का राजमहल भी आपको दिख जाएगा। तो खैर बाकी बातें इन्हीं से करते हैं सर, बहुत बहुत आपको सभी को पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन इस गाने के लिए। आ, कैसे सर इसका आइडिया कैसे आया गाने इसको इसको बनाएँ कि हम एक और एक कहाँ कहाँ ये फोक सॉन्ग प्रचलित है?
देखिए हमारा जो कल्चर है शादी ब्याह में किसी भी कार्यक्रम में हमारा जो आ, मेरा जनपद ठियोग पड़ता है हमारे जनपद में किसी भी शादी ब्याह में एक महफिल लगती है। तो उस महफिल को आ, सुन के जो बचपन में मुझे छाया पड़ी तो बहुत सारे गीतों को गाते थे लोग तो एक गीत ये भी गाते थे। तो बचपन से ही कहीं ना कहीं मेरा लगाव ना जो विलंबित तालों की तरफ़ था। तो जब मैंने इस विलंबित गीत को सुना तो लगाव ज़्यादा हुआ इस गीत के प्रति। तो जब मैं सामर्थ्य मेरे में हुई, मैंने सीखा इस गीत को, तब मैंने इस गीत को रिकॉर्ड किया। रिकॉर्ड करने के बाद मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट बनाइए। ड्रीम प्रोजेक्ट अब व्यक्ति सोचता है कि अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को इस तरह प्रस्तुत किया जाए कि उसमें कोई कमी ना हो। ऑडियो पॉइंट ऑफ़ व्यू से मैं सोच सकता था, वीडियो पॉइंट ऑफ़ से मैं नहीं सो, नहीं सोच सकता था। तो फिर मुझे भोलेनाथ ने ऐसा एक व्यक्ति दिया। मैं बहुत बहुत हार्दिक आभार व्यक्त करना चाहता हूँ सुरेश जी का, आईसुर। उन्होंने इस प्रोजेक्ट को, मेरा जो मेरी सोच थी उसको सार्थक किया जी।
सुरेश जी फिर आपको इनका ख्याल कैसे आया कि इनसे बनवाते हैं इस वीडियो को?
जब भी हमारी बात हो रही थी वर्मा जी से के, के साथ तो इन्होंने पहले ही मेरे को बता दिया था कि सुर भाई ये मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है। तो मैं चाहता हूँ कि ये ना नेक्स्ट लेवल बने। तो शायद दो साल पहले से हम इस बारे में बात कर रहे थे तो बीच में मैं भी थोड़ा सा अपने कामों में व्यस्त था तो समय नहीं दे पाया। तो अभी इस साल जब हमने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया तो मेरे को एक दिन कॉल आता है पंकज का कि भैया मैंने ना किट ली है, ये एफ़ एक्स थ्री जो सिनेमा सिनेमा कैमरा है। तब मेरे जहन में आया कि अगर किशन वर्मा जी का ड्रीम है तो क्यों ना हम उसको ऐसे कैमरे के साथ शूट करें जो सिनेमा कैमरा है, जिससे नेटफ्लिक्स पे मूवीज़ बनती है। तो फिर मैंने पंकज को कॉल किया कि ऐसा ऐसा गाना है तो हम इसको फिल्माने वाले हैं आपके कैमरे के साथ। तो बोले भैया क्यों नहीं, तो ये जैसे ये हैं तो ये भी थोड़े से हैं क्रिएटिव पर्सनैलिटी। तो फिर मैंने नंबर दे दिया किशन वर्मा जी को भी इनको भी कि आप आपस में एक बार बात कर लो, मैं थोड़ा सा दूसरे काम में उलझा हुआ था कि आप आपस में एक बार बात कर लो कि क्या बनता है। तो इन्होंने आपस में बात की, फिर वर्मा जी को भी ठीक लगा कि ठीक लोगों के साथ जुड़ा हूँ मैं।
तो ऐसे फिर पंकज मेरे जहन में आया कि ये इस प्रोजेक्ट को कर सकते हैं अच्छे से।
नहीं, बहुत ही खूबसूरत मतलब मैं वीडियो मैं आपको बताऊँ, आप प्लीज़ वीडियो देखिए, मैं लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है आपको और कमेंट में भी हम लिंक दे देंगे। ज़रूर देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। और ऐसा होता है ना कि किसी गाने को जहन में बैठने में, पसंद आने में थोड़ा समय लगता है। मतलब तीन चार बार हम उसको सुनते हैं तब जाके वो थोड़ा पसंद आने लगता है। ये मैं आज देख रहा था यहाँ पे राजमहल बैठे बैठे, मैं मैं खुद खो गया था उसमें कि यार कितना ब्यूटीफुली ये पूरा का पूरा इसका पिक्चराइजेशन है, सिनेमेटोग्राफी है, डीओपी है, एडिटिंग है, बीच में वीएफएक्स भी दे रखे हैं। आप सोचिए उसमें मेरे ख्याल से वो दो हिरन की खरगोश थे शायद वो, हाँ वो वीएफएक्स ही लगा मुझे। तो मतलब बहुत ही डिटेल्ड वर्क है और नो डाउट वो कैमरा का आपका दिख रहा है काम कि वो किस लेवल का कैमरा होगा और बहुत ही ज़बरदस्त उसकी क्वालिटी। कैसा रहा इस प्रोजेक्ट पे काम करना पंकज? इससे पहले मैं बताऊं, एक पूरा महीना ये दुबई लगा, कितना टाइम लगा था? एक साल दुबई में, और वहाँ ऐसे ऐसे इन्होंने ज़बरदस्त एडवर्टीजमेंट वगैरह शूट किया ना, मैं देखता रहता था इनके प्रोफाइल।
ठाकुर साहब एक गुजारिश है आपसे, अगर आप पंकज वैद्य जी से ना मंडियाली में पूछे ना जी।
जी जी। चलो मंडियालियन मंडियालियन दा दस्सा तुसें क्या मतलब केह्ड़ा लग्गेआ एक्सपीरियंस केह्ड़ा रेहा?
हाँ बस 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 प्लीज़ प्लीज़।
मतलब मेरी आपू मंडियाली बट पर थोड़ी जे वीक ही, क्योंकि हाँ पढ़ी रहा बाहर आ, मतलब दो हज़ार तेरह अंदर ही आया रहा हूँ मंडी, बट फिर भी मतलब आज से पूरा जो रखा है कि आज से अपने कल्चर और जो कने।
यही यही तो मंडियाली की खासियत है।
हाँ।
मंडियाली जितने भी लोग हैं ना, यही तो खासियत है भाई साहब। अगर हमारे, देखिए मैं ठियोग जनपद से संबंध रखता हूँ, हमारे ठियोग जनपद में जो भी मंडी के लोग हैं ना जी, वो मेरा ख्याल हमारे इवेंट में भी वो अपनी भाषा में बात करते हैं और अपनी बोली में बात करते हैं।
और सर का किशन वर्मा जी का बताऊं तो ये एस डी कश्यप जी के शिष्य रह चुके हैं ना सर?
और हाँ मैं तीन साल रहा हूँ जी, बिल्कुल यहीं रहा हूँ।
तीन और पनारसा में बोल रहे थे, अभी भी बता रहे थे कि पनारसा में इन्होंने काफ़ी समय बिताया और मंडियाली में बात करते थे वो जो मित्रगण थे इनके, और आज भी।
नहीं, गुरुजी आज की डेट में मंडियाली में बात करते हैं मुझसे।
अच्छा
चमन शर्मा जी वहाँ होते थे यहीं से नहर चौक से, वो मुझे आज की डेट में भी अपनी मंडियाली बोली में बात करते हैं। नरेंद्र राठौर जी मंडियाली बोली में बात करते हैं।
तो तुसें गलाई ले मंडियाली?
नहीं देखो, गलाया करूँ, गला गलाया करा। हाँ, अब, अब जैसे आ, कई बारी गुरुजी गुरुजी बोलते थे ना, बेटा तू ना फीलिंग लेस गा गाया करा, हाँ मिंजो बड़ी कोफ्त हुआ करा एड़ी गायकी, हाँ फीलिंग लाया करा, सुर तो बाहर नहीं होता तू, ऐसा बोलते थे। मतलब अब चलो, अब तो काफ़ी समय हो गया, स्पेस आ गया है, क्योंकि जिस कल्चर में रहता है ना इंसान जी, उस कल्चर को स्वभाव में आना बहुत ज़रूरी है। तो अब तो बहुत सालें हो गई यहाँ से जाके। तो मैं तीन साल जब यहाँ रहता था ना जी, मैं बहुत सारी बोली मंडियाली बोलता था, बहुत सारे शब्द मंडियाली में बोलता था, और आज की डेट में भी वो मंडियाली ही बोली बोलते हैं मेरे जो यहाँ के मित्रगण हैं। मंडियाली में, मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, कभी अभी भी मैं यहाँ से कॉल करूँगा ना स्पीकर पे, वो अपनी बोली में बात करेंगे। और और मेरा मेरे को इतना अच्छा लगता है ना जी, बहुत अच्छा लगता है।
ये
और
ये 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 हमारे मंडियालों की खासियत है कि ना मंडियाली बोली और मंडियाली धाम को कोई भूलता नहीं है एक बार अगर उसका टेस्ट लग जाए। <laughs> पंकज जी तो दस केड़ा रहा एक्सपीरियंस है जब मंडियाली री ऑफ़ ये आई रही फरमाइश?
बिल्कुल बिल्कुल।
भाई एक्सपीरियंस तो मतलब बहुत अच्छा रहा। लिटरली प्रोजेक्ट सारा आई थिंक चार महीने हो गए उसको बने हुए तो ये मतलब काफ़ी टाइम से भी पेंडिंग था।
हिंदी पे आएगी तो उससे?
आ, भाई तो मंडियाली बोली फंसी जाए ना फिर कैमरे सामने थोड़ा थोड़ा।
नहीं नहीं मटियाली में बोलो भाई। नहीं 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 बोलो भाई जी।
बाकी आ, सुरेश भाई ने बोला मेरे को कि लाइक प्रोजेक्ट है ऐसा ऐसा और उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है तो मतलब कर सकते हो। मैं क्या भाई ठीक है कोई चक्कर नहीं। काफ़ी टाइम से मतलब इस लाइन पे स्ट्रगल कर रहे हैं। फिर अभी क्योंकि एक वीडियो के लिए ना अच्छे गैजेट होना ज़रूरी है। तो गैजेट लकीली अभी हमारे पास है तो फिर अभी तो मतलब भाई जिनको मतलब सिनेमा काम चाहिए ना या लाइक मूवीज़ तो अभी हमने एक मूवीज़ भी मूवी भी करी हुई है मंडियाली में ही करी हुई है मूवी। तो ये प्रोजेक्ट भाई मतलब एक ऐसा था कि आई थिंक उसकी तो पोस्ट प्रोडक्शन चली है मतलब चार पाँच महीने तो भी लग ही जाएँगे।
वो कब रिलीज़ होगी?
आ, बाकी गाने में तो मतलब एक सर की तरह मैं भी कहूँ कि एक ड्रीम प्रोजेक्ट था कि कब ये लोगों के पास पहुँचे कि लाइक कब लोग देखें क्योंकि मैंने जो रिसेंटली प्रोजेक्ट करे तो कुछ ऑडियोज़ की वजह से नहीं चले या कुछ मतलब उस पर बहुत टेक्निकल इशू थे तो मतलब लोगों ने काम नहीं देखा हुआ है। तो अभी इस प्रोजेक्ट से बड़ी बारी होप है कि लोग अच्छा काम देखेंगे।
और अब तो खैर आपका पहले इनके प्लेटफॉर्म पे लॉन्च हुआ है आपका कोई काम?
नहीं ये पहला ही है मेरा और भाई का पहला प्रोजेक्ट है।
तो आप खुद आप देखिए बहुत बड़ा मतलब हिमाचल का one of the most subscribed channel है सुरेश भाई का। तो इनके साथ तो मैं आपको बता दूँ एक अलग से मैं इंटरव्यू करना करूँगा मैंने बात भी कर ली है क्योंकि कैसे वो चैनल शुरुआत हुई उसके क्योंकि हर जो ये हम काम कार्य शुरू करते हैं हमने भी अपना चैनल शुरू किया था जैसे तो बहुत ही अप्स एंड डाउन्स आते हैं ज़िंदगी में अपना काम शुरू करना। वो भी एकदम नई फ़ील्ड जो अभी एक्सप्लोर नहीं हुई है उतनी मतलब यूट्यूब हो गया या सोशल मीडिया हो गया जिस वक्त इन्होंने अपना स्टूडियो बनाया था तो उस वक्त इतना उसका चलन नहीं था। उस एक स्पेस में आप जाके काम करना और एक नाम बनाना अपने में बहुत बड़ी बात होती है। साथ ही साथ एक मेरे को याद है स्नो लेपर्ड प्रोडक्शन थे एक शिमला से थे वो लोग है ना?
हम्म हम्म। जी जी।
और एक इन्हीं का मैंने देखा था जो एक नेक्स्ट लेवल काम कर कर रहे थे। उससे पहले तो हम नॉर्मल कैमरों पे वीडियोस शूट करते थे बट आज मेरे को खुशी होती है इस चीज़ की कि हम भी पंजाबी हम बोलते हैं ना कि पंजाब के गाने बड़े अच्छे कैमरों से और बड़ी अच्छी एडिटिंग होती है but we can proudly say कि अब हमारे हिमाचल के गाने भी उस लेवल के शूट हो रहे हैं। और आपका गाना तो आप किशन जी अब एक नेक्स्ट लेवल ऊपर है जो मैं अभी तक देख रहा था। बार बार मैं यही अपील कर रहा हूँ कि भाई ये लिंक पे कमेंट करके ये क्लिक करके आप गाना देख सकते हैं। या ऐसे भी आप भरत हरी टाइप कीजिए I Sur studio type कीजिए Bharat Hari space I Sur studio आपको फ़र्स्ट नंबर पे वो गाना दिख ही जाएगा। बाकी किशन वर्मा जी थोड़ा सा दो लाइनें गुनगुना दीजिए हमारे दर्शकों के लिए उसकी।
नहीं, उसके तो पैसे लगेंगे जी।
जी।
अच्छा गुनगुनाने से पहले पूरी टीम का धन्यवाद करना चाहूँगा। सुरेश जी है, पंकज वैद्य जी है। पंकज वैद्य जी के स्वभाव का मैं थोड़ा सा बखान करना चाहूँगा। ऐसा नहीं कि इनका जो अपना काम था उस पर ये बिल्कुल खरे उतरे, इसके बावजूद जितनी भी व्यवस्था होती थी सब कुछ देखते थे। आज जो जितना भी ये ताम झाम है ना यहाँ जी, बदौल इनकी बदौलत हुआ। हम, मैं और सुरेश भाई तो लेट आए, सारी व्यवस्था यहाँ बिल्कुल ओके थी, तो मैं अलग से वो हृदय से आभार व्यक्त करना चाहूँगा।
<laughs>
और पूरी टीम का सबसे बड़ा धन्यवाद। देखिए किसी भी कार्य को करने के लिए ना जी
टीम वर्क,
टीम वर्क तो चाहिए, लेकिन टीम वर्क से ऊपर एक जो चीज़ होती है ना जी,
बजट,
वो मुख्य।
अच्छा काम करने के लिए वो।
हाँ, अच्छा काम करने के लिए अच्छा बजट होना बहुत ज़रूरी है। तो इस पर्दे के पीछे जो एक क्या बोलते वो सूत्रधार,
सूत्रधार,
वो भीमा शर्मा जी, भूमा शर्मा जी और डिम्पल शर्मा जी, उनका मैं हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि उन्होंने आशीर्वचन जो टेलीफोन पे बोला ना, कहते मिलने की कोई आज तक हमारी सीटिंग नहीं हुई, ना सुरेश भाई की हुई ना मेरी हुई, आज तक हमने उनको देखा नहीं है।
अच्छा, और प्रोड्यूसर वो हैं
लेकिन हाँ, लेकिन उन्होंने हम लोगों के ऊपर इतना विश्वास किया है कि उन्होंने बोला कितना बजट चाहिए। गलत बोल रहा हूँ, आपसे भी बात होती है मुझसे भी, कितना बजट चाहिए, गाना अच्छा है इसको अच्छा करो, पैसे की कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, करो काम।
भूमा शर्मा जी और कौन बताया आपने?
डिम्पल शर्मा जी।
डिम्पल शर्मा जी। आपको मैं बता दूं, बहुत बढ़िया जगह आपने पैसा लगाया और आपको भी सैल्यूट है कि आपकी वजह से जो ये आपने ये इन्वेस्टमेंट करी है, या आपने इन्वेस्टमेंट इन पे या अपने पे या किसी और पे नहीं की है, या आपने हमारे कल्चर पे की है, हमारी संस्कृति पे, हमारे जो ये लोक गाने हैं, लोकगीत है, ये आगे बढ़ता रहे, आपने उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट किया, जिसका ऋणी जो है वो पूरे हम लोग हिमाचली जो हैं हम सभी रहेंगे। सर हो जाए दो।
और उपायुक्त महोदय का भी धन्यवाद।
बिल्कुल, हाँ, उन्होंने काफ़ी टाइट शेड्यूल में से अपना समय निकाला।
पद्म श्री विद्यानंद सरैक जी का भी धन्यवाद, नारायण सिंह चौहान जी चौहान जी का भी धन्यवाद, सुरेंद्र नेगी जी का भी धन्यवाद, उनके सुपुत्र शशि भूषण जी का भी बहुत बहुत आभार, जिन्होंने इतना अच्छा म्यूज़िक बनाया और दिल्ली तक गए वो। कुछ इंस्ट्रूमेंट इसमें दिल्ली में बजे हैं।
अच्छा, ये मिक्सिंग कहाँ हुई है पूरी?
हाँ जी। मिक्सिंग अपने स्टूडियो में, वहाँ शोगी शिमला है, हाँ शिमला अपना स्टूडियो है, वहाँ मिक्सिंग की।
होगी।
और मैं हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूँ क्योंकि इतना अच्छा म्यूज़िक, देखिए पूरी टीम अगर अच्छी होगी ना जी, तभी अच्छा प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट बन सकता है। अगर एक भी कोई मिस थोड़ी सी सेटिस्फेक्शन नहीं हुई ना कहीं, तो शायद वो उसमें इतना अच्छा काम नहीं। चलो मैंने पूरा प्रयास किया अच्छा गाने का, अच्छा चलो अच्छा लगे ना लगे वो एक अलग विषय, लेकिन मैंने बहुत मेहनत की है गाने में।
नहीं नहीं बहुत बहुत खूबसूरत आपके मैं वही कह रहा हूँ कि कई गानों को मतलब हम हमको वो टेस्ट में आने में दो चार बार सुनने पड़ते हैं।
म्यूज़िक बहुत मेहनत से बना है जी। जी जी।
ये पहली बार में सुन के ये बहुत बढ़िया लगा मैं घर जाके फिर सुनूँगा दो चार बार तो एडिटिंग करते करते।
आपके मुँह में घी आपके मुँह में घी शक्कर जनाब, वो भी आपके घर का ही। मेरे घर तो आएँगे नहीं आप, आएँगे तो सौभाग्य सौभाग्य होगा मेरा जी।
नहीं नहीं आएँगे ज़रूर। ज़रूर आएँगे।
I Sur जी ने बहुत बढ़िया काम किया, पंकज जी ने बहुत बढ़िया काम किया, मतलब मैं I am fully satisfied sir ji.
Sir आपका वो फ़ेमस गाना पिंक प्लाजो सर वो दो लाइन है उसकी एक बार गा दीजिए।
मतलब डिजिटल ट्रांसफ़र कर देंगे आप मुझे?
हाँ मैं आप जो भी आपका गूगल पे कर देंगे।
गूगल पे। हाँ बस बस। बोल नोखे नोखे पड़ना तू शौक बमणिए, हो घरे नहीं खणी के न जोरे, हो घरे नहीं खणी के न जो तेरे शो, घरे नहीं खणी के न जोरे। बोलो डेउणे थे शिमले के घूम दे पंडिता, लेउणा पिंक प्लाजो रे, हो लेउणा पिंक प्लाजो तेरे शो, लेउणा पिंक प्लाजो रे। बोलो लेउणा पिंक प्लाजो तेरे शो, लेउणा पिंक प्लाजो रे।
अरे वाह वाह क्या बात है सर सुर और अब उसमें तो आप बड़े ही स्ट्रांग हैं इसलिए आई सुर तक पहुँचे।
नहीं ये, इससे पहले भी हो सकता था कि ये वाला गाना भी शायद I Sur Studio से ही आता, क्योंकि ये पिंक प्लाजो के लिए भी हमारी बातचीत चल रही थी।
हाँ। अच्छा।
तो उसके जो प्रोड्यूसर थे शायद जैसे ही मैं उस टाइम पे बात चल रही थी कि
नहीं नहीं नहीं, दरअसल ऐसा हो कि आपका शूट चल रहा था हंसराज रघुवंशी जी का।
रघुवंशी जी के साथ।
हाँ, उनका पता नहीं शेड्यूल कुछ वो जल्दी करना था या क्या करना था, तो जो हमारे प्रोड्यूसर साहब थे वो इंद्र ठाकुर जी, जो उसमें मेल मॉडल है, उन्होंने ये जल्दी लॉन्च करना था क्योंकि उन्होंने जाना था दुबई, कोई टूर होगा, वो पर्यटन उद्योग से जुड़े हुए हैं ना जी, तो वो उनका फ़्लाइट थी जल्दी, तो इसलिए हम लोगों को जल्दी जल्दी में करना पड़ा।
हम्म हम्म। ओके। मेल मॉडल ओके। हाँ हाँ। जल्दी करो।
और जिन्होंने भी किया, विक्रम जी है उनका नाम, उनका भी हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि
हम्म हम्म। नहीं बहुत अच्छी उसमें एक्टिंग बहुत अच्छी की उन दोनों ने जो उसमें मॉडल्स हैं ना बहुत अच्छी एक्टिंग है उसमें।
इंद्र ठाकुर जी प्रोड्यूसर भी इंद्र ठाकुर जी थे, मेल मॉडल भी इंद्र ठाकुर जी थे, मतलब मालिक इंद्र ठाकुर जी थे।
इसमें कहानी क्या थी सर? ये पिंक प्लाजो कोई फोक सॉन्ग मानी फोक सॉन्ग तो नहीं होगा प्लाजो तो अभी आया है।
नहीं सर, ये श्रृंगारिक रस, ये श्रृंगारिक रस है। इसमें जो लेखक थे सुरेंद्र दांगी जी, उनका लिखा हुआ गीत है ये, और गायक जो है किशन वर्मा, और जो गायिका है उन सुरेंद्र दांगी जी की धर्मपत्नी सरला दांगी जी है।
आपने भी दिया किसी को पिंक प्लाजो?
एक्चुअली जो मेरी धर्म पत्नी है ना जी, <laughs> वो पारंपरिक वेशभूषा में अच्छी लगती है।
आपने वो दिया होगा। उस पर बनाओ गाना कभी।
ऐ, ऐसी बातें पर्दे के आगे नहीं करते ना।
<laughs> चलिए सर बहुत बहुत शुक्रिया आपने इतना समय दिया और एक डिटेल हम फिर से जब मिलेंगे कभी इंटरव्यू करेंगे अपनी जो जो आ, जो जिसका जो टॉपिक रहेगा वो हमारी लोक संस्कृति के गाने और कैसे इसको हम बचा सकते हैं उस पर रहेगा वो हम मैं ज़रूर फ्यूचर में आपसे करना चाहूँगा। बाकी सुरेश सुरेश भाई से भी हम चाहेंगे कि वो जो मैं जैसा पहले बोल रहा था कि कैसे इनकी जर्नी रही है वो भी एक इंटरव्यू बनेगा। बाकी पंकज भाई इनसे हम टेक्निकल थोड़ी एक इंटरव्यू करेंगे कभी अबाउट कैमराज और कैसे आप अपना अगर काम कोई करना चाहते हैं, आजकल रील बनाते हैं, भाई रील ही बनाते रहोगे ना तो ज़्यादा आगे नहीं पहुँचेगा, कुछ एक ही होते हैं सौ में से जो वायरल हो जाते हैं। बाकी अच्छा काम करोगे तो हर जगह काम मिलेगा आपको और ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे। बाकी भरत हरी देखिए यूट्यूब पे, स्पॉटिफाई पे भी मिल जाएगा आपको। और कहाँ कहाँ है सर ये?
जितने भी ऑडियो प्लेटफॉर्म रहते हैं Spotify Jio Saavn Hungama YouTube music सबके ऊपर अवेलेबल मिल जाएगा आपको अगले चार छः दिनों के अंदर।
जियो सावन। चार छः दिन के अंदर सब
इंस्टाग्राम फेसबुक के ऊपर भी शायद आज आ गया होगा तो उसके ऊपर आप रील्स वगैरह भी बना सकते हैं तो अगर आपको अच्छा लगता है।
रील्स वगैरह भी आप बना सकते हैं इसके ऊपर। और भरत हरी गाने का नाम है, लीप स्टूडियो की इसमें प्रोडक्शन है और I Sur Studio के ऊपर ये लॉन्च हुआ है। किशन वर्मा जी साथ में थे, I Sur Studio के सुरेश सुर भाई साथ में थे और पंकज वैद्य हमारे मंडी के जो लीप स्टूडियो के हमारे साथ थे। और आप सभी को इस प्रोजेक्ट को लेकर बहुत बहुत शुभकामनाएं और आने वाले प्रोजेक्ट को लेकर भी हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको एडवांस में शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस रिपोर्ट को देखने के लिए और शेयर लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।